नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल आर के योजना पर दोस्तों आज की यह वीडियो बुजुर्ग दिव्यांग और विद्वा तीनों को लिए ही है क्योंकि इस वीडियो में तीनों के बारे में जानकारी मिनने वाली है कैसे ये तीनों 2022 के अंतरगत आविदन करके अपनी पैंसन बनवा सकते हैं और दोस्तों तिमाई महिने 45 रुपे पैंसन ले सकते हैं ऐसे आप ओनलाइन आविदन कर सकते हैं नियम पातरता दस्तावेज दोस्तों इस वीडियो में हम आपको यहाँ पर यह बताने वाले हैं कैसे आप ओनलाइन आविदन करके अपनी पैंसन का लाब ले सकते हैं अपनी पैंसन बनवा सकते हैं दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको गूगल क्रोम ब्रावजर पर जाना होगा अपने फोन में ओपन कर लेना है आपको दिखाने के लिए समझाने के लिए हम भी अपने फोन में गूगल क्रोम ब्रावजर ओपन कर लेते हैं दोस्तों आप देख सकते हैं हमने अपने फोन में गूगल क्रोम ब्रावजर ओपन कर लिया है अब दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सन्निवेदन है यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं क्या है तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा क्योंकि आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है जिससे हम प्रेरित होते हैं आपके लिए नए नए जानकारी लाने के लिए दोस्तों यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजेगा साथ ही दोस्तों बैल आइगन के बटन को प्रेस करना न भूले क्योंकि जो हमारी वीडियो का नोट्फिक्शन है वे सबसे पहले आपको पराप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाब उठा सके चले दोस्तों अब हम यहाँ पर वीडियो को आगे बढ़ा लेते हैं दोस्तों यहाँ पर आजाने के बाद आपको सर्च कर देना है सर्च क्या करना है यहाँ वे भी हम आपको बताते हैं यहाँ पर आपको लिखना है SSPY sspy दोस्तों उसके बाद आपको select लगाकर up.gov.in ये आपको डाल देना जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं Google Chrome browser ने automatic ही searching list में इसको यहाँ पर ला दिया है ये आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं जब आपका भी सर्चिंग लिष्ट में आ जाता है अगर नहीं आता तो आप as it is ही पूरा लिंक यहाँ पर लिख लीजेगा उसके बाद आपको search कर देना है जैसी आप search करेंगे दोस्तों आप देख सकते हैं दोस्तों हम यहाँ पर सरकार द्वारा जो भी ओफसल वेबसाइट है हम उस पर आकर यहाँ पर पहुंच गई है यहाँ पर आ जाने के बाद दोस्तों अपने फोन में आपको क्या करना है वे भी हम आपको जाते हैं सबसे पहले आपको यहाँ पर आ जाने के बाद दोस्तों जैसे आप यहाँ पर आ जाते हैं यहाँ पर आ जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर यहाँ से तो आप न्यू अपडेट्स पढ़ सकते हैं समचार पढ़ सकते हैं यहाँ पर वर्दवस्ता पैंसल की जानकारी आप यहाँ से ले जाएगी अब दोस्तों यहाँ पर आ जाने के बाद आपको बताते हैं कैसे आप ओनलाइन आविदन कर सकते हैं अब दोस्तों यहाँ पर आपको दिख रहा है यह वर्दवस्ता पैंसन और निरासित महिला पैंसन यहाँ पर दोस्तों आप यह पढ़ सकते हैं एक एकरत समाजी पैंसन पोर्टल पर हम है इस टाइम जहां से आप आविदन कर सकते हैं उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर किसी एक पैंसन के बारे में आपको बताते हैं उसी परकार से ही आप अपने पैंसन के साब जो भी आपको पैंसन बनवानी है विकलांग पैंसन बनवानी है वर्दवस यहाँ पर आपको किलिक कर देना है जैसे आप इस पर किलिक करेंगे दोस्तों तो आपके सामने कुछ अगला पेज इस तरह से ओपन हो जाता है जैसे कि दोस्तों हम यहाँ पर किलिक कर देते हैं अधिक जाने पर पर हमने किलिक कर दिया है अब थोड़ा इंदजार हमें करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर हमारे network थोड़ा slow है आप देख सकते हैं दोस्तों हमारे सामने अगला page open हो चुका है अब दोस्तों यहाँ पर हम आपको वर्दवस्ता पैंसन योजना के अंदरगत कैसे आविदन कर सकते हैं यह एक्जाम्पल हम आपको बता रहे हैं इसी परकार से ही आप विकलांग पैंसन और विद्वा या तलाक्षुदा पैंसन के लिए आविदन कर सकते हैं यहाँ पर आप देख रहे हैं वर्दवस्ता पैंसन योजना के विषय में ओनलाइन आविदन का प्रारूप दोस्तों यहाँ से आपको मिल जाएगा आप दोस्तों यहाँ पर अगर आपने पहले ही रिच्टेशन करा रखा है तो आप यहाँ से आविदक लोगिन कर सकते है यहाँ से पातरता पड़ सकते हैं उसके बाद ओनलाइन आविदन करें आपको इस पर किलिक कर देना है ओनलाइन आविदन करें चले दोस्तों हम इस पर किलिक कर देते हैं जैसे ही आप किलिक करवाएंगे तो आप देख रहे हैं हमारे नेट्रोक सलो हैं हमने आपको पहले भी बताया था और आप देख सकते हैं कि अगला पेज हमारे फॉन में ओपन होने जा रहा है कुछ इस परकार से हैं दोस्तो आपको ऐसे ही जैसे हम आपको लेकर आए हैं गूगल से हमने सर्च किया है वेबसाइट का हमने लिंक जैसे डाला है आपको इसी परकार से डाल देना है और डाल देने के बाद जैसे आप सर्च करेंगे तो आप डिरेक्ट ही जो पैंसन पोर्टल है आप उस पर पहुँच जाएंगे यहाँ पर आजाने बाद दोस्तों आप देख रहे हैं यहाँ से आप डिरेक्ट ही आविदन कर सकते हैं आविदन करने से पहले सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना रेशिशन कराना होगा relation कराने कि लिए आप यहां पर यह online देख रहे हैं दोस्तों यहां पर सबसे पहले आपको अपना जनप्द सेलेक्ट कर लेना है फिर आप अगर गाउं से हैं या सहर से हैं वैं आपको click कर लेना है उसके बाद जो आपकी तेसील है यहां पर आपको दर्ज कर देनी है फिर उसके बाद जो आवेदन करता है उनको यहाँ पर अपना नाम डाल देना है फिर उसके बाद दोस्तो मेल है फीमेल है यहाँ पर आपको डाल देना है फिर उसके बाद जनमति थी आपको अपनी यहाँ पर भड़ देनी है दोस्तो पिता का नाम क यहां पर आप देख सकते हैं पूरा एड्रस आपको जो भी आपका presently पता है permanent वे आपको यहां पर डाल देना है उसके बाद दोसतो bank विवरण क्या है उसकी जानकरी आपको यहां पर देनी है फिर आपका आता है आये यहां पर आये का विवरण यान नी कि जो आपकी आये है यहाँ पर वो आपको डाल देनी है जो आपके पास आई पर्मान पतर है उसी as it is वही आपको यहाँ पर डाल देनी है फिर यहाँ पर देख सकते हैं दस्तावेज अपलोड करें सभी दस्तावेज आपको अपलोड करने अपलोड कैसे करने उसके बारे बताए गया है अपलोड रंगिन पासपोर्ट के आगार की फोटो आपके पास होने चाहिए यहाँ पर जो आपकी जनमती थी है आयू परमान पतर यहाँ पर आपको अपलोड कर देना है उसके बाद दोस्तों यहां पर दिख रहे हैं मैं गोशना करती हूँ या उसके बाद करता हूँ या करती हूँ कि मैं केंद्रेयम राज्य सरकार से किसी अन्ने योजना के तहत पैंसन समंदी आर्थिक लाप राप्त नहीं कर रही हूँ या कर रहा हूँ मेरे दुआरा दी गई उप्युक्त समस्त जानकारिया पूनते सत्य हैं तथा किसी भी इस तर पर सत्य पाई जाने पर समस्त भुकत नित धनरासी भुराजसु के बाके में बाती वसूल कर लिए जानने का मुख्य आपती नहीं होगी अब दोस्तों उसके बाद यहां जैसे आप एजरी स्टिक कर देते हैं इस प्रकार से ही आप किलिक करेंगे तो यहां पर किलिक हो जाएगा जैसे आप देख रहे हैं उसके बाद दोस्तो जो यहां पर यह capsicode है आपको दरजी कर दिना है और submit के बटन पर किलिक कर दिना है जैसे submit के बटन पर किलिक करेंगे तो आपका यहां पर जो registration है वे complete हो जाएगे दोस्तो यह तो आपको पता चल ही गया है कि आवेदन आप कैसे कर सकते हैं लेकिन आवेदन करते समय किन दस्तावजो की आवशकता पढ़ने वाली है यह भी जानना बहुत ही जरूरी है चले दोस्तो अब हम आपको बताते हैं जब आप आवेदन करेंगे तो आपको किन दस्त योजना के अंतरगत महत्पुन दस्ताजों के बारे में जो कि सबसे पहले वर्दवस्ता पैंसन योजना के बारे में यहां पर आप देख रहे हैं वर्दवस्ता पैंसन में जन्म परमान पतर पहसान पतर जैसे कि आपका वोटर आईडी कार्ड आपका आधार कार्ड राशन क और दोस्तों, आपके पास बैंक की पास्वूख होनी चाहिए, जिसके अंतरका दोस्तों सरकार द्वाला जो भी पैसा बेजा जाता है, पैंसन का वे सिद्ध्याब के बैंक खाते में ट्रांसफर किया जाता है, फिर दोस्तों आपका आय परमान पतर भी इसमें मांगा गया है अब बात करते हैं विद्वा पैंसन योजना के अंत्रगत महत्तपुन दस्तोजे के बारे में सबसे पहले दोस्तों इसमें जनम परमान पतर मांगा गया है अगर आपने 8 वी 9 वी 10 वी दोस्तो अगर आपने 10 वी पास की हुई है तो आप इसमें 10 वी के मर्क सीट भी लगा सकते हैं अब दोस्तों इसमें ये देश सकते हैं पैसन पत्र के तोर पर जैसे के आपका वोटर आईडी कार्ड, आधार कार्ड, राशन कार्ड और बैंक की पासबुक भी इसमें मांग गया है। तो जो विकलांग व्यक्ति हैं, कुश्ट अवस्ता पैसन वाले व्यक्ति हैं अगर वे आविदन करना चाथे हैं तो उनके लिए महत्वुन दस्तावजी इस परकार्ड से हैं सबसे पहले जैसे की जनव परवान पत्र, पहशान इसमें परवान पत्र मांगा गया है जैसे के व्यक्ति और कुष्ट अवस्था वाले व्यक्ति दोनों ही इस योजना के लाब ले सकते हैं, आविदन कर सकते हैं सरकार दुआरा पैंसन योजना के अंतरगत यह थी आपके लिए महत्तपूर्ण जानकारी जदी जानकारी को लेकर आपके मन में कोई भी सवाल है, कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंड बॉक्स में जाकर हमसे पूस सकते हैं आपके सवी सालों का जवाब दिया जाएगा लाश्ट में निवेदर ने करेंगे चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बैल आइगन के बटन को प्रेस करना न भोले ताकि जो हमारे वीडियो का नोटफिशन है सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाब उठा सके हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ जब तक के लिए जै हिंद जै भारत